कैसे आप लोग उमीद करता हूँ तेयारी बहुत अच्छे चल रहे होगी आपकी फिजिक्स की और हम लोग एक कंटिन्यू सीरीज बनाते जा रहे हैं जो भी इंपोर्टेंट टॉपिक लग रहा है कि हाँ यह टॉपिक आपके लिए इजी भी है और इंपोर्टेंट भी है ज पर भी मैं अनलाइसिस कर रहा हूं लास्ट यह के कॉस्चेंस पेपर को और जो टॉपिक हम मैं बताते चल रहा हूं आप उन टॉपिक्स रिलेटेड नुमेरिकल सॉल करिए क्योंकि देखिए सर्किट के कुश्चन चप्टर 3 के कुश्चन सर्किट के कुश्चन और पेटन है उसके इसाब से मैं आपको कोश्चन भी करा रहा हूं तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ रहा है और यही बोल रहा हूं बार-बार मैं आपको को आप लोग प्रॉपर इसको आप इसको क्लास जैसा ट्रीट करिए और आपना पढ़ते रही इसके है ठीक है डाइपॉल और डाइपॉल मोमेंट मैंने पहले बता चुका हूं वीडियो में आज हम उसका एक निमेरिकल करेंगे क्लियर है तो स्टार्ट करते हैं हम लोग वीडियो आज का आज का जो कॉश्चन से वो निमेरिकल है क्या है there is an electric dipole on the xy plane physics में सबसे important होता है आप questions को read कैसे कर रहे है और समझ कैसे रहे है अगर आपने question समझ लिया तो बहुत easy लगेगा आपको क्या बोल रहा है कि dipole है जो कौन से plane में रखा है xy plane में रखा है its dipole moment is 4 into 10 to the power minus 9 cm दे रखा है आपको dipole moment दे रखा है on the same plane और dipole moment भी कहा है same plane में also a uniform electric field of magnitude 5 into 10 to the power 4 newton per kola तो आपको electric field भी दे रखा है if the axis of the dipole makes an angle 30 degree with the electric field मतलब dipole moment और electric field के बीच में एंगल कितना है 30 degree calculate the magnitude of the torque acting on the dipole and also mention the direction of the torque ठीक है तो बहुत अच्छा question है यह तो देखिए हम इसको करते है सबसे पहले physics में जैसा जैसा बोल रहे है वैसे आप इसका diagram बनाते रहे है तो सबसे पहले xy plane क्या होता है मैं बता दूँ आपको xy plane physics में क्या है देखिए माल लीजिए हम बनाते है तो देखिए क्या होता है physics में यह x बोल दो यह क्या बोल दिया जाए y और यह क्या बोल दिया जाए z तो क्या बोला है कि dipole कहां पे रखा है देखिए question में बोला है कि dipole कहां पे रखा है xy में कहां पे रखा है xy न तो इसको करते हैं dipole dipole क्या होता था आपको पता है dipole xy में रखा है चीक है और आगे क्या बोल रहा है question में its dipole moment is 4 into 10 to the power minus 4 cm on the same plane there is also a uniform electric field of magnetic field magnitude 5 into 10 to the power 4 Newton परकुला electric field भी है तो हम इलेक्ट्रिक फिल्ड बना दें यहाँ पे इसी plane में इलेक्ट्रिक फिल्ड है उनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फिल्ड ऐसे होती है ठीक है युनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फिल्ड है ऐसे इसी plane में हो गया हमारा इलेक्ट्रिक फिल्ड यह xy plane होता है x और y का इसमें डाइपोल रखा हुआ है डाइपोल मॉमेंट आपको डाइपोल मॉमेंट पी से दिनोट करते हैं कितना दे रखा है और इलेक्ट्रिक फिल्ड दे रखा है आपको इलेक्ट्रिक फिल्ड कोश्चन में दे रखा है कितना दे रखा है और बोल रहा है इनके बीच में एंगल जो बन रहा है 30 डिग्री अब कैसे रखा है डाइपोल डाइपोल ऐसे कुछ रखा होगा एक एंगल पर रखा है कैसे रखा है एंगल पर ना डाइपोल कैसे रखा है एंगल पर रखा है ठीक है एंगल पर रखा है माल लिए इसको ना तो dipole moment जो होता था कौन सी direction में होता है मेशा negative to positive आपने पढ़ा था dipole moment कैसा होता है negative to positive होता है ठीक है इस direction में dipole moment है और electric field के साथ कितना angle बना रहा है तो यहाँ पर यह जो dipole moment जैसा ही behave कर रहा है और कितना angle बन रहा है 30 degree ना तो torque पुछा है यहाँ पर torque लगेगा simple सी बात है कितना torque लगेगा तो torque का formula क्या होता था मैंने derive करा है इसको आप videos में देख सकते हैं हम लोग के मेरे playlist में torque का जो formula होता था magnitude की form में वो कितना होता था P e sine theta कितना होता है P e sine theta ना पी क्या होता है dipole moment जो dipole moment हमको question में given है 4 into 10 to the power 4 बस value put करनी है आपको 4 into 10 to the power 4 electric field दे रखा है 5 into 10 to the power 4 और sine theta एंगल कितना बन रहा है उसके वीचे में 30 degree ना तो torque कितना 5 और 20 into 10 to the power कितना हो जाएगा 4 और 4 मिलके कितना हो जाएगा 8 और sine 30 के value कितनी होती है 1 by 2 इसको solve करें तो torque जो है कितना मिल जाएगा 2 से 20 cancel होगा कितना आजएगा 10 into 10 to the power 8 या मैं क्या बोल सकता हूं direct इसको 10 की power 9 10 की power 9 और unit क्या हो जाएगी देखो dipole moment की इसके क्या था कुलाम इंटु मीटर और इसका क्या था न्यूटर पर कुलाम ती क्या हो जाएगा 10 to the power 9 न्यूटर इंटू मीटर यह आंसर हो जाएगा अब इसमें हमको यह question 3 मार्क्स का आया था आपके 2019 के एक्जाम में न तो यह 2.5 मार्क्स का तो यहां हो गया अब इसमें last में question पुछा है देखे also mention the direction of the torque आपको direction बताना है direction किदर होगा तो देखे यह क्या है अगर vector form में लिखूं में इसको vector form में टॉर्क को तो टॉर्क जो vector form में होता है क्या होता है P vector cross E vector ठीक है ऐसा होत प्लेक्टर में माल लो डाइपोल यह electric field कहा है एक्स में और यह xy plane में है xy plane में है दोनों मिलाके तो जो इसका resultant होगा वो कहां पे होगा z में कौन से में होगा z और किदर z होगा कुछ ऐसा होगा plane के उपर होगा न हम क्या बोल सकते हैं कि कौन से plane में होगा so लिख सकते है आप है so torque torque in yz plane क्या बोल सकते हैं yz plane clear है क्योंकि इस p के साथ कितना angle बनाएगा plane of paper outward direction में कितना बनाएगा 90 degree ना क्योंकि 30 degree पे है तो कौन से plane में आ जाएगा yz plane में कौन से plane में आएगा yz plane में इधर torque लगेगा ठीक है बास समझें सब लो ना चलिए next question की तरफ चलते हैं जो बहुत important derivation है और maximum repeat हो रहाई है न देखिए obtain question क्या है देखिए फिर से obtain an expression for drift velocity of an electron in a conductor drift velocity obtain an expression for drift velocity of an electron in a conductor drift velocity का आपको relation expression show करना है ठीक है तो क्या होता है सबसे पहले तो drift velocity तो देखिए क्या होता है यहां पर देखिए आप लो जब भी किसी conductor को जब भी किसी conductor को कंडेक्टर की बोला जाता है क्योंकि उसके पास क्या होते है free electrons होते हैं क्या होते हैं free electrons होते हैं बट जब conductor circuit में connect नहीं होता तो इसके जो free electrons हैं यहां पर मनलो खुब सारे free electrons हैं ठीक है यह free electrons move तो करते हैं बट conductor से बाहर नहीं आ सकते ना कब बाहर आते हैं जैसे ही जैसे ही क्या करा जाए इस conductor को किस से connect कर दें एक किस से connect कर दें एक external cell के साथ external source के साथ ऐसे भी बोल सकते हैं किस के साथ external source के साथ connect कर दिया जाए तो क्या होगा देखिए external source के साथ अगर connect कर दें तो क्या होगा यहाँ से current supply करेंगे जैसे current supply होगा इस external source से तो यह external source क्या provide करती है जैसे इस external source आया यह external source क्या provide करेगी electric field और हमने एक कल मैंने आपको बताया था electric field का formula क्या होता है बुलिए तो f by q तो यहाँ पर f का निकालने formula कितना हो जाएगा q into e मतलब क्या मैंने बताया था अगर कोई charge particle किसी electric field में रखा है तो इसको उपर क्या apply होता है force तो यह electric field यह electron क्या है charge particle in electrons पर क्या apply करेगी force और क्योंकि हमने पढ़ाया है कि positive charge के उपर in the direction of electric field होता है और negative charge के उपर opposite direction में तो यह क्या करेगी इनको खुद के opposite direction में क्या करेगी force लगाएगी जैसे force लगाएगी यह electron क्या होंगे drift होंगे और electron का drift होना drift मतलब motion में आएंगे और जिस velocity के साथ motion में आएंगे वही velocity क्या होती है drift velocity क्या होती है drift velocity तो हम क्या बोल सकते हैं अब इसको कैसे कर सकते हैं अगर आपको drift velocity का भी पूछता है define drift velocity definition तो भी आप लेख सकते हैं यह भी important question ना तो कैसे लिखेंगे लिखेंगे when a conductor when a conductor when a conductor connect connected with an external source in external source due to due to electric field due to electric field free electrons free electrons of the conductor free electrons of the conductor free electrons of the conductor experience experience force अमने को पता है क्यों force लगेगा and get drifted और क्या लिखेंगे and get and gets drifted with a velocity with a velocity which is called which is called drift velocity क्या कर लाता है एक electric field provide करेगी इस electric field की वज़े से यह formula हमने पढ़ा है इस electric field की वज़े से charge particle को पर क्या apply होता है force और यहाप electron charge particle है क्योंकि electron negative charge होता है इसलिए opposite direction में electron move होंगे इसलिए बोला जाता है कि कोई भी circuit होता है current और electron हमेशा opposite motion करते है जैसे देखो current तो इधर जा रहा है और electron कि इधर जा रहे है इस direction में जा रहे है ना तो किसी भी circuit में electron और current का motion हमेशा क्या होता है opposite होता है ठीक है अब हमको इसका formula derive करना है तो देखिए क्या क्योंकि motion हो रहा है तो यहाँ पेमाल लिया conductor की जो length है कितनी है L कितनी है L ठीक है तो देखिए क्या force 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 क्या बोलेंगे force on electron force on electron electron को force कितना लग रहा है formula क्या है QE यहाँ पे क्या हो जागा e into e क्योंकि electron है charge ठीक है हम जानते हैं क्या force क्या होता है mass into acceleration एक्षेलेशन जया लिख सकता हूं e into e ठीक है और यहाँ पे क्या लगा सकते है minus भी लगा सकते है क्यों क्योंकि force और electron का motion opposite direction वह रहा है तो acceleration कितना आ जाएगा minus ee by m क्या जाएगा इतना acceleration होता है क्योंकि motion हो रहा है तो acceleration होगा ही इतना acceleration हो रहा है ठीक है अब क्या करें क्योंकि यहाँ पर motion हो रहा है electron का so using Newton motion equation Newton first motion equation first motion equation क्या होता है सबने पढ़ा है class 11 में V equal to U plus 80 V equal to U plus 80 V जो है final velocity होता है और यहाँ पर final velocity को क्या बोल रहा है drift velocity उसको VD से denote करते है initial velocity कितना है 0 acceleration कितना है अब हमने पढ़ा ee by m ठीक है और साथ में क्या minus लगा दो क्योंकि opposite direction हो रहा है और T time जो है time की जगे जहाँ टो लेते हैं torque नहीं है यह टो बोलते हैं टो और यह क्या है relaxation time क्या है relaxation time बोला जाता है ठीक है तो यहाँ पर जो formula derived हुआ वो कितना हो गया minus ee tau by m यह होता है drift velocity का formula magnitude form में अगर इसको लिखना है simple in magnitude form यह vector form की बात कर रहे है magnitude form की बात करेंगे तो क्या लिखेंगे vd equal to ee tau by m यह होता है drift velocity जिस velocity के साथ कोई भी electron conductor में move होता है e क्या है यह वाला e क्या है charge on electron capital e क्या है electric field tau क्या है relaxation time और m क्या है mass of charge mass of electron ठीक है तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और जैसा मैं बोल रहा हूँ आप लोग को लिए जल्दी है मैं model paper लाने वाला हूँ बढ़ आप लोग एक request है आप please इसको subscribe करा करिए channel को और like जरूर करिए ना ताकि हम लोग को motivation मिलता है ठीक है thank you